नमस्कार दोस्तों, GST अपडेट में आपका स्वागत है, आज हम दो बात करेंगे, GSTR 1 में, अगर कोई अगर मिस्टेक है, या कोई करेक्शन करना है, या कोई इन्वाइस छूट गया है, तो उसका जो अमेंडमेंट है, आप एक निव फैसिलिटी जो जुलाई 24 से है, अपन करते थे, अब ये निव फैसिलिटी है, जो 10 जुलाई 24 के गोर्मेंट के नोटिफिकेशन के द्वारा लाया गया है, और ये ऑप्सनल फैसिलिटी है, इसके द्वारा आप कोई एडमेंड या रेक्टिफाई कर सकते हैं, कोई भी अगर आप इन्वाइस आपका छूटी गय होता है, तो ये जिस्ट्री वी रिटर्न जो आपको फाइल करते हैं, सेम टैस्ट पर इडमेंड का वहां तक होता है, तो आइए देखते हैं कि इसके बारे में हम डिटेल जनकरिया आप लेते हैं, और सारे इसके रिगारिंग जितने भी कोई है, तो इसको गोर्मेंट ने इसके डेखिक द्वारा आपके साइट पर डाला है, इसको आपके चर्चा करते हैं, पहला है कि जिस्ट्र 1 एफॉर्म क्या होता है और कौन जिस्ट्र 1 एफॉर्म फाइल कर सकता है, तो कोई टैक्सपेयर जिसको अमेंड करना है अगर कोई इस अप्लाई के रिकॉर्ड को, जिस्ट्र 1 में उन्होंने फाइल कर रखा है, या फिर कोई एडिशन करना है, जो मालीजी को छुट गया है, मिसिंग इनवाइस है, तो इसको जिस्ट्र 1 एक के द्वारा सेम मंत में जिस्ट्र 1 फाइल करने के बाद और बिफोर फाइलिंग आप जिस्ट्र 3 वीड आप इस सप्टमबर को आपने फाइल किया है, और टेक्सपेर ने उसमें कोई मिस्टेक कर दिया है, तो अब यह जो जिस्ट्र 1 फॉर्म जो होगा, जो उसका ऑपन होगा, जिस्ट्र सप्टमबर और ड्यू डेट ऑप दज्ट्र 1, जो दोनों में लेटर जो बात है, तो वहां जो इनकरेक्ट रिकॉर्ड है, उसको या भी एड कर सकते हैं, कोई जो रिकॉर्ड मिस हो गया उसको, ठीक है, और यह जो जो जिस्ट्र 3 में आप जब फाइल करेंगे, तो ऑटो पॉपलेटेड होगा, अब प्रस्निय उठता है कि जिस्ट्र 1 फॉर्म सब अविलेवल होग फाइलिंग के लिए है, तो यह जो अविलेवल होगा आपका, जब JSTR 1 आप फाइल कर देंगे, यू देट ऑफाइलिंग ऑफ जिस्ट्र 1 जो है, 11th of the following month होता है, और date of actual filing of the JSTR 1, जो दोनों में बाद में होगा, वहां से यह फैसलिटी आपके लिए ओपन हो जाएगा, मं quarterly filing के लिए क्या होगा, कि due date आपका, आप JSTR 1 filing का, तो quarter end से आप 13th of the month of the following, the end of the quarter, और date of actual filing of JSTR 1, quarterly, तो जो दोनों में बाद में होगा, वहां से यह form जो है, अविलेवल होगा आपको filing कर देंगे, ठीक है, नेस्ट प्रसन है, यह है हमारा, कि due date क्या होगा, इसका file करने का due date क्या होगा, तो इसका कोई due date नहीं है, लेकिन इध्या रखना है कि आप JSTR 3B जो file करेंगे आप, even due date of JSTR 3B आप जब भी file करेंगे, ताब तक यह आपका window है, इसका open रखेगा, तो आप file कर सकते हैं, till the filing of JSTR 3B, आप same tax period. अब प्रस यह है कि क्या हम JSTR 1A, JSTR 3B के file करने के बाद file कर सकते हैं, तो नहीं, आप JSTR 3B के filing के बाद JSTR 1A filing कर सकते हैं, तो उसके लिए अब क्या procedure होगा, तो उसके लिए आपको next month के, जो JSTR 1 file करेंगे, तो वहाँ पर option जैसे अभी option है, क्या JSTR 1A file करना compulsory होगा, तो नहीं, जैसा कि आप देखते हैं, देखा आपने बात किया, JSTR 1A जो optional है, taxpayer JSTR 1A जो file करेगा, वो दो cases न फाइल कर सकता है, अगर कोई new record इसको aid करना है JSTR 1 में, तो वहाँ पर miss जो record है, उसको यहाँ पर, इसके throw file कर सकता है, या फिर कोई record already जो reported है, उसमें कोई amendment करना है, तो इसका mood क्या होगा, तो online mode होगा, या फिर JSTR 1A, कर सकते हैं, नहीं, तो निल के लिए क्यों क्या facility होगा, तो निल के लिए क्यों क्यों जरुवत है, तो no filing of JSTR 1A is not available, क्या हम JSTR 1 में जो earlier reported है, अमेंड उसको amend कर सकते हैं, पहले जो JSTR 1 का रखाया है, पिछले tax period का, क्या उसमें amendment कर सकते हैं, तो नहीं, JSTR 1A आपको allow करता है, JSTR 1 current tax period का हो, जो में आपको कुछ aid करना है, या correction करना, उसके लिए अवलेबल है, पिछले महिने का JSTR 1 में अगर कोई आग मिस्टेक हो गया है, या aid करना, उसके लिए JSTR 1 अवलेबल नहीं है, तो आपने earlier अगर JSTR 1 का रखा है, तो उसको आप amendment subsequent JSTR 1 को फाइल करेंगे, अगर कर सकते हैं, अगर JSTR 1 ने, हमने सेव कर लिए है record, तो क्या JSTR 3 भी पहले फाइल कर सकते हैं, तो इस case में अगर आपने JSTR 1 ने, फिल कर लिया है, सेव कर लिया है, तो GSTR-TV आपको error होगा, आपको क्या करना है कि GSTR-1A को reset कर देना या data को delete कर देना है, तब आपका GSTR-TV आपका file होगा है. क्या आप debit node या credit node GSTR-1 में add कर सकते हैं, तो हाँ जो. debit credit node का कोई भी detail है, तो आपका responding tables जो है GSTR-1A में, उसमें add कर सकते हैं. क्या recipient GSTR-1 उसको भी amend कर सकते हैं, तो नहीं. GSTR-1 of the recipient उसको amend नहीं कर सकते हैं, GSTR-1 एक तुछ. तो इसको amendment only through the GSTR-1 of the following tax period है, उसके परसे. Next question है कि हमने quarterly filing of the GSTR-1 चूच कर रखा है, क्या हम aid या amend कर सकते हैं, details of कोई भी record जो आईए फिर, जो invoice furnishing facility है, मंतली हमारा, उसके through हम कर सकते हैं. In GSTR-1 तो हाँ, कोई भी record अगर आपने furnace किया है month 1, month 2 का through invoice furnishing facility के through, तो उसको आप amended GSTR-1 में कर सकते हैं, same cash period में जो अब लेवल होगा, after filing of GSTR-1 for the quarter and before filing of GSTR-3B. क्या हम GSTR-1-A को amended कर सकते हैं, again, if the GSTR-3B is not filed, क्या एक वर फाइल कर सकते हैं, तो नहीं, GSTR-1-A can be filed only once for a particular tax period, even if GSTR-3B is not filed. इसके regarding सारे look query है, तो यहां पर detailers का दे दिया गया, अगर इसके regarding कोई भी comments query हो, आप तो comments box में आप इसको डाल सकते हैं,